लेकिन जिस तरीके से आज पूरा इस तरह संदर खुबसरे तरीके से बनाया गया लायना गाया देखने के बाले में किस तरीके से हम यहां पे और डेबलब कर सकते हो को और क्या रूल हो सकता है हम एक्टिबली वह काम करते जाएंगे जुनियर था मैं सिनियर था उसका तो दोस्ते था और आज भी दूस्ती रहा है वह कहीं ला कहीं हो रहा हुआ कि आने के बाद काफी अच्छा फिन वाएगा इस क्योंकि इस कॉलेज में अपना तीन साल गुजरा है क्लास ख़दम होता हम यहां आके बैठके तो यह फूरा तो है काई विलकम बैक तो मैं निव व्लॉग क्या हल चाल I hope you all are doing great मैं भी काफी मस्त हूँ और आज गाइस कॉलेज पर जाना है जा दूस्तों काफी दिनों के बाद यहां पे कॉलेज विजिट करना है क्योंकि नाक टीम यहां पर कॉलेज पर आ आये हुए हैं और वो लोग ऐनुमेनी से मीट करना आ जाते तो मैं भी इसी कॉलेज का हिस्सा साहु मैंने तो 2016 में हाजी अन्फरणी कॉलेज जडवगा से अपना ग्रेजुएशन कंप्लेट किया दा पॉलिटिकल साइंस पे तो यहां पर कॉल किया गया था कॉलेज की तरफ से कि इम्रान आप आज हाओ आप वो नाक टीम से भी आप विजिट कर लोगे तो सोचा कि छली कोलेज पे ही चलते हैं। काफि लोगोंay को यहां से कहां से कॉलेट क gjया है लेकिन बाके बाहर जितने को गासे लोग बाके इंट्रस्टिंग व्लोग रहेगा जो भी यहाँ पर होता है कहीं ना कहीं मैं आप लोगे साथ शेयर करूंगा तो गाइस वुडियो पर बस बना रही है और काफी अच्छा लगता है कि कुछ करने के बाद जब कॉलेज आपको यहाँ पर बुलाता है और मैं जिस कॉलेज से यहाँ पर गेजुएशन कंप्लेट किया है वही कॉलेज आज मुझे यहाँ पर इंवाइट कर रहा है तो काफी अच्छा लगता है कि हाँ मैंने अपने सिंदगे में कुछ ना कुछ करा है जिसको वज़े से यह लोग आज में मुझे यहाँ पर याद कर रहे हैं और फाइ फिर भी पहुच जाएंगे दो बज़े के असपास तो गाइस फिलहाल आ चुगा हो और मून को यहाँ पर पिक अप कर लिया और फिलहाल दोनों ही यहाँ पर कॉलेज पर जाएंगे आज फाइनली कोलेज पर आजूगा हूँ क्या जाल बढ़ी बढ़े पर देखे खूब सिरत कॉलेज इतना ज्यादा डेवलप नहीं था लेकिन जिस तरह के से आज पूरा कॉलेज इतरा संदर खूब सिरे तरीके से बनाया गया ना गाइस देखने के बाद मज़ा ही आ गया और मैं काफी दिनों के बाद यहाँ पर विजिट कर रहा हूँ और बहुत ही ज्यादा इच्छा लगा अब्र को अब्र आज यह रहा हमारा कॉलेज की इंडूर स्टेडियम हाजी अनफारिको अबें काफी बड़ा है और जब हम इस कॉलेज में आया थे तो यह बन रहा था लास्ट है जब 2016 में इस कॉलेज से ड्रॉप आउट हुआ था उस सबक काफियत तक कम हो चुका था हमने एक साल यहाँ पर इंडोर गीम में काफिया यहाँ फिल्हाल यह पूरी तरीके से बन चुका है और एक परफेक्ट इंडोर स्टेडियम हो चुका है बहुत ही बड़िया गाईस अमेजिंग कॉलेज में कितना कुछ गाईस डेबलप ह हो गया है फिल्हाल और काफी अच्छा लगता है और इतना बड़ा कोलेज है मैं पूरा जो इसका व्यू है तोड़ा बहुत आप लोगों के साथ यहाँ दिखाने कुछ करूंगा को सबcules में आने के बाद काफी अच्छा फिन हुआ है क्योंकि इस कोलेज में अपना तीन साल गुझराय और और रेगुलर में आता था और इस कोलेज में जो भी यदी हैना चाइस हो पुरी तरी के से ताजह हो चुका है और इस कालेज में जो भी पर बिताया वह काफी अच्छा हमारे लिए रहा था चाहरी अच्छा लगा और फिल हाल वीडियो शूट कर रहा है मुन वह मेरा एक साल तो वह जुनियर था मैं सिनियर था उसका तो दोस्ति था और आज भी दूस्ति रहा है वह कहीं लगें और आज एक साथ इतने सालों से हम है और यादगार के लावाई तो पेमेरा गुराव दिखा यह जो पेड़ देख रहे हो ना सबसे पहले क्लास खदम होता था हम यहाँ पेड़के तो यह पूरा गाइस जो पेड़ का नीचे का व्यूव है बहुत ही खूबसेरत था और अच्छा भी लगता था चाहों यहाँ पे मिलता था गर्मी की मोसम में और पूरा कॉलेज भी इतना अच्छा है ना काफी एक बार यहाँ पे ज़रूर बेटेंगे थोड़ा यहाँ ताजा हो जाएगा डेफिनेटली और हम इसको बोलते थे आम तला है ना तो च्छाव मिलता था और एक बड़ा पुराना आगाईस यह देखिए आम का पेड़ और यह सामने जो आप लोग देख रहे हो यह केंटिन है हमार तो यहाँ पे हमने चोटा मूटा ब्रेकफस्ट हम करते थे सुबब आने के बाद बूख लगती दी तो डेफिनली यहाँ पेड़स कर लेते थे और लांच भी कर लेते दे डीनर ताएप सिल्यह नहीं था तो लांच म. यहाँ पे करते थे तो कैंटिन में काफी कुछ कॉलेज में आते ही गाइज यहां पर लंच कर रहे हैं और मैं फेबरिट बाद इन सबसे गाइज मिलेगा यहां पर अच्छा लगा तो यहां पर एक साथ बैटके डाइनिंग हॉल में गाइज के लाहन हम तो दे दीजे तोड़ा फिलाल यहां पर हमने लंच कर लिया काफी अच्छा लांच का उसके बाद डालता और भी सब्सक्राइब काफी अच्छा लगा लंच करके फिलाल का इसकुछ बाहर जाते हैं खाते हैं क्यों जा रहे हो बुलना एक पर बुलना पुझ पिखेशांग। अपिजू पॉष्य है। जाने करमचे पुझेता है। डिपानपुमिश्यू साथा सब्सक्राइश्यू और भिजिस्ने साथा है। च्क्राइश्यू अपुट्र एडिनकी कर्या है। और मैंने अपने college से जो ती साल में यहां से दो सुक्राहे का ओप है और देखरली काकुछ खाना है अगर सिकना कोई चाहे तो बहुत चीछ से किता है तो आधर को जो आगे अपने तीचर्स से इसार का मुझे अपने का है तो वह तो कि फाइनली जो प्रोग्राम था खतम हो चुका है हमने वहाँ पर अपने इंटरिक्शन दिया साधी साथ अपना जो स्टेक्शन है कॉलेज के बारे में किस तरीके से हम यहाँ पर डेवलब कर सकते हो और अलूमुनिय का क्या रूल हो सकता है हमें यहाँ पर समझाया और डेफ तरीके से और भी डेवलब कर सकते हैं सब कुछ यहाँ पर हमने बताया उन लोग को उन लोगों ने भी हमें काफी कुछ सजेस्ट कि है तो फिलहाल कॉलेज से जाने वाले हैं तो इच्छे लिए कलबे हैं और फाइनल गाइस कुछ इस तरीके से पूरा दिन गुमते घर तक का पहुचा और फिलाल गाइस इस वीडियो पर यही पर वाट अब कर लेते हैं मिलते हैं नेक्स्ट किसे इंट्रेस्टिंग और व्लॉग के साथ में यह व्लॉग कैसा लगा नेचे कॉमेंट सेक्शन पर जरूब देगे तो आज को वीडियो मिस्तना है गाइस बाबाई ठ कर अचे कर अचे हैं